अपने ALBELA KITCHEN में। तो देखिए ALBELA KITCHEN में आज क्या बनाया आप लोगों के लिए, आप देख करके समझ ही गए होंगे कि आज मैंने क्या बनाया है। आज मैंने बनाई है parwal की बहुत ही swadisht सी मिठाई। देखिए पितृ पक्ष लगे हुए हैं, या भाई आप इसको दीपावली पर बनाएँ, पितृ पक्ष में बना करके अपने पितरों को इसका भोग लगाए। बहुत ही अच्छी swadisht सी मिठाई है और बहुत ही जल्दी और आसान तरीके से बनने वाली है। मतलब इसमें कोई झंझट नहीं है बिल्कुल भी, बिल्कुल सिंपल सा तरीका इसका बनाने का और बहुत ही अच्छी मिठाई बनती है। आप बाज़ार से लेकर आएँगे तो आपको हज़ार रुपये से ऊपर ही मिलेगी ये मिठाई, इससे कम नहीं मिलेगी। बहुत ही, और घर में बनाई हुई मिठाई है तो मतलब एकदम शुद्ध तरीके से बनाई है हमने, हमें पता है कि हमने इसमें क्या डाला है, तो इसलिए आप बनाइएगा ज़रूर एक बार। दीपावली पे बनाए, कैसे भी बनाए या अभी बनाए, लेकिन बनाइएगा ज़रूर। तो चलिए बनाते हैं फटाफट से, वीडियो पूरी देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। देखिए एक लीटर मैंने दूध ले लिया है और इसका मैं अभी खोआ निकाल रही हूँ। हम इसको वैसे मावा बोलते हैं, कुछ लोग खोआ बोलते हैं, तो आप जो भी मतलब जिस तरह से भी समझे आप उस तरह से आप इसको बना करके रख सकते हैं। तो देखिए इस तरह से जब मैं खोआ निकाल दी थी तो ये इस तरीके से थोड़ा सा गाढ़ा हो गया था और इसी स्टेज पर हमें ये दो चम्मच के करीब इसमें चीनी डाल देनी है। और ये चीनी इसलिए डालनी है कि भाई जैसे मतलब चीनी अगर आप बाद में डालेंगे तो वो कड़क कड़क दांत के नीचे आएगी, या फिर उसको पीस करके डालना पड़ेगा, या फिर आपको बूरा या खांड डालनी पड़ेगी। और देखिए इस तरीके से आप अगर चीनी ऊपर ही डाल देंगे ना तो वो इसके साथ ही मतलब मेल्ट हो जाएगी इस तरीके से। तो इधर ले लिए मैंने ढाई सौ ग्राम parwal और इनको अच्छे से धो करके मैंने रख लिया था। और छोटे ही आपको parwal लेने हैं, ज़्यादा बड़े नहीं लेने इसके लिए। तो अभी देखिए इनको छील लेते हैं अच्छे से इस तरीके से। ये मैंने इसका छिलक हटा दिया और इसको बीच से इस तरीके से कट लगा दूँगी। और ये कट लगाने के बाद आपको बड़े आसानी से इसके अंदर से बीज निकालने हैं, नहीं तो जैसे कि आप इसको ज़्यादा खोलेंगे ना तो ये फट जाएगा। तो बड़े ही आराम से आपको इसके अंदर से जो बीज है वो उसको बिल्कुल खाली कर देना है। जैसा हम करेला बनाते हैं, भरवा करेला, उसको खाली करते हैं, इसी तरीके से इसके सारे बीज निकाल देंगे, इसको बिल्कुल खाली कर देंगे। तो ऐसे ही करके मैं मतलब सारे जो parwal है उनको छील करके और इस तरीके से तैयार कर लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ आपको। तो देखिए इस तरीके से आपको मतलब छिलक भी ये नहीं कि ज़्यादा हल्का उतारना है, ठीक ठीक छिलक उतारना है इसका। तो इस तरीके से सारे parwal हो गए थे तैयार अभी। और इस तरीके से मैंने इनके बीज भी निकाल दिए हैं सभी के। ये देखिए बिल्कुल खाली कर दिया है। इस तरीके से हम सभी को तैयार करके रख लेंगे। और मतलब जैसा एक दो बीज से फट भी गया है तो मैं उसकी भी बहुत अच्छे तरीके से मिठाई बनाई थी, वो भी बहुत अच्छी लगी। आप चाहे तो ऐसे भी बना सकते हैं या फिर ऐसे बना सकते हैं। तो देखिए जो बीज से मतलब हट गए थे उनको भी मैंने इस तरीके से, ये भी बहुत अच्छे बने थे, मतलब ऐसा नहीं कि ये नहीं अच्छे बने थे, बहुत अच्छे बने थे। तो इधर रख दिया गैस पर मैंने थोड़ा सा पानी, एक डेढ़ गिलास।
और इस पानी में आ गया था एक उबाल। तो उबाल आने के बाद इसमें ये परवल डाल दूँगी मैं। ना ही इसमें कोई आपको नमक डालना है, ना ही इसमें कोई ऑयल डालना है। बिल्कुल सिंपल सा बस आपको ये इसमें ऐसे सिंपल पानी में ये परवल डाल देना है। और परवल डालने के बाद आप पाँच मिनट के लिए ही सिर्फ़ इसको मतलब उबाला दें। उसके बाद आप गैस बंद कर देंगे इस तरीके से। देखिए ये बिल्कुल मतलब अच्छे से इसकी जो स्किन होती है ना, वो एकदम नरम पड़ जाएगी। और जो इसमें हल्का सा एक खारापन होगा वो भी पानी के अंदर निकल जाएगा। इसका जो कच्चेपन का मतलब जो वो टेस्ट था वो इसमें पानी के अंदर निकल जाएगा और ये बहुत अच्छे से तैयार हो जाएँगे। तो ये देखिए वही मतलब मैंने जो फ्राई पैन था, सॉरी पैन था वो ले लिया और इसके अंदर डाल दिया मैंने एक कप पानी इस तरीके से। और ये इसमें आधा कप जो होता है चीनी का डाल दिया और इसकी बनाएँगे हम चाशनी। एक तार की चाशनी मतलब होने से पहले ही आपको जब चीनी खूब गाढ़ी हो जाए आपके मतलब पानी खूब गाढ़ा हो जाए चाशनी का, इस तरह से इसको पकाते हुए तो देखिए मतलब धीरे धीरे चीनी मेल्ट हो जाएगी और ये अच्छे से मतलब एक गाढ़ा सा चाशनी तैयार हो जाएगी। इसी तरीके से हम इसको गाढ़ा कर लेंगे पूरा। तो ये देखिए इसका हमने जो मतलब पानी में बॉईल किए थे, बस उनको थोड़ी देर ही हमें पानी के अंदर रखना था और इस तरह से उसका पानी निकाल दिया पूरा। तो इनका जो कच्चापन है वो पानी के अंदर ही ख़त्म हो जाता है। अगर डायरेक्ट इसको चाशनी में डालेंगे तो थोड़ा सा मतलब अच्छा नहीं होगा, ना ही इतना सॉफ्ट बनेगा ये। तो इस तरीके से पहले आप इसको पाँच मिनट के लिए पानी में रखें और थोड़ी देर उसके पानी में भी डाल करके रख सकते हैं, या फिर पानी बॉयल करें और उसके अंदर इसको डाल करके ढक करके थोड़ी देर के लिए रख दें। और अगर आप मतलब बॉईल कर रहे हैं इसको पानी के साथ तो बस पाँच मिनट रखने के बाद पानी निकाल देंगे। तो अभी इधर हमारी चाशनी हो गई थी तैयार, मतलब जैसे कि आप रसगुल्ले की चाशनी बनाते हैं उसी तरीके से इसकी चाशनी बनानी है और उसमें इसको घेर करके थोड़ी देर के लिए पकाना है इस तरीके से। बहुत ही सिंपल तरीके से ये मिठाई बनती है और बहुत ही गजब की लगती है। तो इस तरीके से आप लोग भी एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही अच्छी मिठाई बनेगी आपकी, तैयार होगी बन करके। और फिर एक प्यारी सी रिक्वेस्ट करूँगी, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और वीडियो शेयर कीजिएगा। और प्लीज़ प्लीज़ कमेंट्स करके बताया करें कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लग रही है। तो ये देखिए चाशनी से मतलब जब ये कलर भी चेंज हो गया था इनका, तो अब लगा कि हाँ ये तैयार है, तो फिर मैंने इनको बाहर निकाल लिया और चाशनी से बिल्कुल मतलब एक छलनी के अंदर करके रख दिया था। इधर ये खोआ तैयार हो गया था हमारे, इसमें डाल दिया इलायची पाउडर, थोड़े से बादाम, इसमें थोड़ी सी काजू डाल दिए। इसके अलावा जो भी आप ड्राई फ्रूट्स डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए हमारी ये जो पिट्ठी अंदर की है वो तैयार हो रही है। तो ये इस तरीके से मैंने प्लेट पर रख दिया और इस तरीके से मुट्ठी में बंद करेंगे। आपको याद हो कि जैसे भैया आप बचपन में जैसे भैया आपको देखे थोड़ा सा <laughs> लगा कि मैं क्या कह रही हूँ, जैसे हमारी मम्मी मेहंदी लगाती थी और मुट्ठी बंद कर देती थी तो इसी तरीके से मतलब ये हमें बनाना है मुट्ठी बंद करके ही, जो इसके अंदर पीठी भरनी है एक रोल सा। और ये देखिए इस तरीके से इसके अंदर हम भर देंगे। बचपन में जब हमारी मम्मियाँ मेहंदी लगाती थी और मुट्ठियाँ बंद करके कपड़ा बाँध देती थी तो वो इसी <laughs> तरह से बनता था। तो बिल्कुल सिंपल तरीके से बता रही हूँ आपको, इसी तरीके से बनाना है। ये देखिएगा, इस तरह से मैं मुट्ठी में लूँगी, इस तरह से ले लिया और इसी तरीके से इसको इस तरह से कर लूँगी। तो ये हो गया ना बिल्कुल सेम उसी तरीके से जो मैं बता रही हूँ। तो इस तरीके से देखिए अब इसको, ये हो गए थे हमारे दो तीन parwal तैयार। बहुत ही जल्दी बनती है मिठाई, बहुत ही अच्छी लगती है। देखिए बाज़ार से लाके तो आपने बहुत बार खाया होगा, लेकिन एक बार आप इस तरह से घर में बना करके खाए, खुद ही मतलब इतनी खुशी होती है जब कोई हम ऐसी चीज़ बना करके खाते हैं, बहुत ही अच्छी लगती है। और दूसरा तो कोई इसकी ज़रा सी भी तारीफ़ करते तो फिर तो क्या कहना, बहुत ही अच्छा लगता है। तो देखिए, और मेरे यहाँ ये मतलब ये मिठाई सभी को बहुत पसंद है, तो मतलब जब भी बनती है तो फटाफट से ख़त्म हो जाती है। तो ये देखिए जो मतलब बीच से कट लग गया था उनको भी मैंने इस तरीके से बनाया। आप इस तरीके से भी बना सकते हैं, ये भी बिल्कुल एकदम अलग डिज़ाइन हो जाएगा आपका। आप किसी तरह से भी इसको बना करके खा सकते हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने एक गुलाब की पत्तियाँ इसके ऊपर लगा दी सूखी हुई, और ये बादाम का पीस। बाकी आप इसके ऊपर भैया आपके पास चांदी का वर्क है वो भी लगा सकते हैं, मेरे पास अभी नहीं था तो मैंने ऐसे ही इसको सर्व किया। तो देखिएगा बहुत ही अच्छी मिठाई बनती है, एक बार बनाएगा ज़रूर, बहुत ही अच्छा टेस्ट है इसके अंदर, बहुत ही अच्छी मतलब देखने में बहुत अच्छी लग रही है। तो एक बार ट्राई तो ज़रूर करना बनता है। घर में शुद्ध चीज़ हम बना कर खाए तो उससे बहुत अच्छी मतलब एक वो आती है, स्वास्थ्य भी अच्छा रहता है। और ख़ुद हम मतलब एक अपने हाथ की जो चीज़ बना करके खाते हैं उसकी खुशी भी अलग ही होती है। तो आप लोग भी एक बार बनाइएगा ज़रूर घर में ही, बिल्कुल शुद्ध तरीके से। और त्योहारों पर तो इतनी मिलावटी चीज़ें मिलती है कि आप घर में बनाएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। तो दूध मिल ही जाता है, khova निकालिए और इस तरीके से आप बनाइएगा। और मेरी वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। तो फिर एक रिक्वेस्ट करती हूँ कि ये भाई एक चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखिए कितनी अच्छी मिठाई है आप लोगों के लिए तैयार। बनाइए, खाइए और फिर मुझे बताइए कि आपको कैसी लगी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।